विनर्स कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज जैसे कि आप जानते हैं कि hanumanjayanti आने वाली है, तो आज का मेरा वीडियो है कि hanuman ji की लाइफ से हम अपने जीवन में, उनके जीवन से हम ऐसा क्या सीख सकते हैं कि जिससे हमारे जीवन में आ, सफलता आ जाए और हमें सुख समृद्धि मिले, हम जिस क्षेत्र में चाहे उसमें सफलता हासिल कर पाएँ। तो ऐसा कौन से लेसन्स हैं जो हमें hanuman ji से के जीवन से लेने चाहिए, या ऐसे कौन सी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं कि जो हम एज ए देवता तो ठीक है उनका भगवान की तरह हम पूजन करते हैं, बट उनके कौन से आदर्श है जो हमें हमारे जीवन में उतारने चाहिए ताकि हमारा जीवन भी सुख समृद्धि और सफलता में हो जाए। तो आज मैं उन्हीं टॉपिक्स पे बात करने वाली हूँ। जो सबसे पहला उनका जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है उनकी लाइफ की, वो कि वो दुनिया के एकमात्र ऐसे भक्त हैं कि जो खुद देवता बन गए। आपने देखा भी होगा, सुना भी होगा और आप जिसको मानेंगे भी कि श्री ram ji के मंदिरों से ज़्यादा hanuman ji के मंदिरों की संख्या है, जबकि वो सिर्फ अपने आप को, स्वयं को सिर्फ राम भक्त बोलते हैं। मीन्स वो भी एक भक्त हैं और इतने बड़े प्रचंड भक्त हैं कि वो खुद ही देवता बन गए। उनकी भक्ति में वो इतनी शक्ति थी कि वो खुद एक देवता बन गए। तो इसका मतलब यही है कि आपने अपने इष्ट पे इतना अटूट विश्वास रखना है। आपके जो भी इष्ट हैं, देवी हैं, देवता हैं, उन पे इतना भरोसा और इतना विश्वास रखना है कि मेरा इष्ट, मेरा देवी, मेरा देवता जिसकी मैं पूजा आराधना कर रही हूँ, वो मुझे मेरे lifepurpose तक लेके ही जाएगा। मीन्स मुझे जिस कार्य में जो सफलता चाहिए वो मेरी मदद करने ही वाला है, और सिवाय उसके किसी और पे भी मीन्स कि कोई शक या डाउट नहीं लाना है कि मैं पता नहीं है मेरा कार्य होगा कि नहीं होगा। मीन्स आप अपने लाइफ में जो भी कार्य लें, जो भी चीज़ हासिल करना चाहते हैं, उसमें जो मेहनत है वो आपको करनी है, लेकिन अटूट भरोसा, जो समर्पण है वो अपने इष्ट देवी देवता पे रखना है। नंबर दो है कि उन्होंने कभी अपनी मर्यादा को लांघने की कोशिश नहीं की। उनकी शक्तियों के बारे में सब लोग जानते हैं कि वो कितने शक्तिशाली हैं, उनके पास कितनी ज़्यादा शक्तियां हैं। जो वो माता सीता जी से मिलने श्रीलंका जाते हैं तो अगर वो चाहते तो उसी क्षण माता सीता जी को अपने साथ लेके वापस आ सकते थे, लेकिन वहाँ पे उन्होंने अपनी मर्यादा को नहीं लांघा। वो वहाँ एक राम के, श्री ram ji के दूत बन के गए थे, उन्होंने अपना दूत का काम किया और वापस आए।
कभी भी उन्होंने अपनी शक्तियों को लेके प्रदर्शन करने की कोशिश नहीं की, कभी अपनी उन शक्तियों का यूज़ करके अपनी मर्यादा को लांघने की कोशिश नहीं की। यही सीख हमें अपने जीवन में लेनी है कि हमारे जीवन में कितनी भी हमारे पास शक्तियाँ आ जाएं, सिद्धियाँ आ जाएं, जिस चीज़ के लिए हमें वो सिद्धियाँ शक्तियाँ चाहिए केवल उसी में ही इस्तेमाल करनी है। उसके अलावा अपनी जो मर्यादा है उसका उल्लंघन नहीं करना है। ठीक है, कि इसमें नहीं कि नेचुरल पावर्स को आपको इंटरफेयर करके बताना पड़े कि आप मिसयूज़ कर रहे हो अपनी शक्तियों का। ऐसा हमें अपनी हमारी लाइफ में कभी नहीं करना चाहिए। इसका मैं छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगी यहाँ पे, जैसे कि आप lawofattraction का यूज़ किसी को नुकसान पहुँचाने के लिए नहीं करेंगे। वैसे भी वो कार्य नहीं करता है, lawofattraction work करता ही नहीं जहाँ पे आप ईर्ष्या, जलन, द्वेष, राग की भावना से कार्य करना चाहते हैं, वहाँ पे lawofattraction वैसे भी कार्य नहीं करता है। लेकिन फिर भी आपको कोशिश भी नहीं करनी है। इवन आप मेडिटेशन में अगर आपको सिद्धियाँ मिलने लग जाती हैं, आपकी थोड़ी सी भी भक्ति होती है पिछले जन्मों की, तो मेडिटेशन से भी आपको कुछ सिद्धियाँ कुछ हासिल होना लग जाता है, या आपको दूरदृष्टि मिलनी शुरू हो जाती है, तो भी आपको अपनी मर्यादा को लांघना नहीं है। अगर आपको किसी की जीवन किसी का फ्यूचर दिखने लग जाता है, कुछ ऐसा होता है आपके साथ, तो आपको उससे दूसरों को नहीं बताना चाहिए। ठीक है, क्योंकि जो चीज़ें अनफोल्ड रखी गई हैं नेचर के द्वारा, उसका भी तो कोई मीनिंग रहा होगा ना, क्यों उन्होंने अनफोल्डिंग करके रखा फ्यूचर? कोई अपने किसी का फ्यूचर नहीं बता सकता था। ठीक है, तो अगर इवन आपकी ज़िंदगी में मेडिटेशन करने से, भक्ति से कोई सिद्धि आपको प्राप्त होती है, तो उस सिद्धि का कभी दुरुपयोग मत कीजिए, अपनी मर्यादा को मत लांघिएगा। और अपने दैनिक जीवन में, दैनिक कार्यों में भी जो आप जिस रिश्ते में अपने रिश्ते की मर्यादा को भी हमेशा बनाए रखिएगा, जो आपकी मर्यादा है उसी पे वर्क कीजिएगा। नंबर तीन है कि उनकी जो डिक्शनरी थी उसमें इम्पॉसिबल शब्द ही नहीं था। आपने देखो, सोचो ज़रा कितना बड़ा समुद्र है जिसको लांघ के उन्हें जाना है। उन्होंने कभी सोचा भी नहीं कि नॉर्मल लाइफ में हम लोगों को अगर कोई भी कार्य करना है तो उसको बोलते कितना ये कठिन है, असंभव है, ऐसा कुछ ना कुछ चालू होता है नेगेटिव थिंकिंग। बट उनके दिमाग में वो थिंकिंग ही नहीं आती है, वो सोचते ही नहीं है उस बारे। इम्पॉसिबल इम्पॉसिबल वर्ड उनकी लाइफ में था ही नहीं। उनको सिर्फ अटूट श्रद्धा थी, भक्ति थी अपने इष्ट के प्रति, और वो उनकी सिर्फ सेवा करना चाहते थे। और सेम चीज़ होती है कि जब उनको संजीवनी बूटी लेके आना है और उन्हें नहीं समझ में आता कि संजीवनी बूटी कैसी है, तो वो पूरा पर्वत लेके आ जाते हैं। मीन्स उनके लिए छोटी चीज़ से लेके बड़ी चीज़ों कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं था। यही हमें सबसे बड़ा lifelesson लेना है कि इस धरती पे या इस जीवन में ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो इम्पॉसिबल है। इंसान हर वो चीज़ जो चाहे वो कर सकता है। ये वो अपना एक्चुअली lifelesson देना चाहते थे। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट है कि वो इतने खुद शक्तिशाली थे, इतने उनके पास रिद्धियाँ थी, सिद्धियाँ थी, उनके पास इतने बड़े बड़े उनको आशीर्वाद वरदान मिले हुए थे। उन सब के बावजूद भी उन्होंने अपने अपना गुरु बनाया, अपना मेंटर बनाया, उन्होंने सूर्य भगवान को अपना गुरु बनाया। तो ये यही दर्शाता है कि आप अपनी लाइफ में कितने भी सफल हो जाएं, आपकी लाइफ में एक गुरु ऐसा होना ही चाहिए जो आपको जीवन की नैया को पार लगाने वाला हो। मीन्स थोड़ा सा भी आप अपने मार्ग से थोड़ा सा भी फिसल गए तो वो आपको संभालने वाला होना चाहिए। कभी घमंड नहीं करना चाहिए कि मैंने इतना सीख लिया, मुझे गुरु की क्या आवश्यकता है। तो आपके पास कितनी भी शक्तियाँ होनी चाहिए, कितनी भी रिद्धि सिद्धि हो, आप कितने भी महान बन जाएं, लेकिन अपने जीवन में एक गुरु, एक मेंटर ज़रूर रखिएगा जो आपको आपके हर कदम पे आपको मार्गदर्शन देता रहे, जो आपके जीवन की नैया को पार लगाता रहे। और उसके बाद है अहंकार नहीं करना। आपने कभी भी सुनिएगा, पूरी ramayan सुन लीजिए, कभी भी hanuman ji ने कभी नहीं बोला कि ये कार्य मैंने किया है। उन्होंने हमेशा श्री ram ji के चरणों में समर्पित करते हुए कहा कि आपकी कृपा से ये कार्य हो गया है। यहाँ होता क्या है कि थोड़ा सा भी सक्सेस मिल जाती है तो सर चढ़ के बोलने लगती है, हाँ ये मैंने किया, ये मेरा है, ये बंगलो मैंने बनाया, ये गाड़ी मेरी है। कभी नहीं सोचते कि ये उस आपके आशीर्वाद है, उस इष्ट का, उस देवता का जिसकी आपने पूजा आराधना की है या जिससे आपने विश मांगी है, उस यूनिवर्स का का आशीर्वाद है। आप उसके लिए ग्रेटफुल भी फील नहीं करते। इसलिए बोलते हैं ग्रेटिट्यूड को अपना एटीट्यूड बनाइए तो जीवन में सारी सफलता मिलती है। जब आप ग्रेटिट्यूड करते हैं तो आपके अंदर का अहम जो है, अहंकार, वो ख़त्म होने लगता है। तो उनके जीवन में अहंकार, जिसको बोलते हैं ना, लेश मात्र भी नहीं था, थोड़ा सा भी अहंकार उनकी लाइफ में नहीं था। जब वो बड़े से बड़ा कार्य करते थे तो वो सिर्फ श्री ram ji के चरणों में समर्पित कर देते थे कि ये उनकी कृपा से हुआ है, मैंने तो कुछ भी नहीं किया है। तो अपना जो भी आप कार्य करें, अपने इष्ट, अपने देवी देवता, अपने गुरु के चरणों में समर्पित कर दीजिए कि उनके आशीर्वाद से हुआ है, उनकी कृपा दृष्टि से हुआ है, इसको मैंने नहीं किया है, उन्होंने मेरे से करवाया है। आपको ramayan का बहुत, अगर आपने सारे करेक्टर्स को देखा होगा तो एक ऐसी ramayan ऐसा है कि जिसमें हर एक करेक्टर किसी न किसी मौके पे मैं कैरेक्टर इसलिए बोल रही हूँ कि आपको वो एक मूवी की तरह लगे कि उस पूरी ramayan में हर एक जो उसका पात्र है वो कहीं ना कहीं लाइफ में दुखी हुआ है, रोया है, लेकिन hanuman ji एकमात्र ऐसे पात्र हैं उस पूरे मूवी के, ramayan के, मीन्स उस ramayan में जो अपने जीवन में कभी नहीं रोए, वो हमेशा खुश थे। कितनी भी बड़ी टेंशन थी, कितना भी कुछ था, उन्होंने कभी भी हमेशा वो हंसते ही रहे। तो वो अपने हमें सीख देते हैं कि हमारी लाइफ में कुछ भी हो, हमें हमेशा प्रसन्न रहना है। और एक एक बहुत बड़ी कहावत है कि जो हमेशा खुश रहता है भगवान हमेशा उनके साथ रहते हैं, और जो खुश नहीं रहते उनके आसपास चंडाल रहते हैं। मीन्स कि भगवान जो बहुत खुश रहने वाले व्यक्ति हैं, जिसको हंसमुख बोलते हैं, हमेशा खुश रहता है, चाहे तकलीफ़ सबको होती है लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं कि वो हमेशा खुश रहते हैं और टेंशन स्ट्रेस को नहीं पालते, तो हमेशा भगवान उनके साथ रहते हैं। और आप देखिएगा, जिसको बोलते हैं ब्लिसफुल लाइफ या lawofattraction में भी हमें हम एक ही कीवर्ड होता है कि हमें हमेशा खुश रहना है। जब हम खुश होते हैं, आनंद में होते हैं, तो हमारा अलाइनमेंट बनता है हमारे हायर सेल्फ से। मीन्स जब हम खुश हैं तभी हम अपनी इनर वॉइस को सुन सकते हैं, उस हायर सेल्फ को सुन सकते हैं, हमारा अलाइनमेंट होता है और हमारी चीज़ें मैनिफेस्ट होना शुरू हो जाती हैं। तो आप देखिएगा, lawofattraction कुछ और नहीं है। अगर आप अपने हिंदू रिचुअल्स को या अपने भी किसी भी आप धार्मिक किताबों को देखिएगा, उनके अंदर के अर्थों, गूढ़ अर्थों को जानने की कोशिश कीजिए तो आपको समझ में आएगा। तो ये तो पहले से ऑलरेडी बताया है जा चुका है हमें क्या करना चाहिए अपनी ज़िंदगी में सफलता पाने के लिए या जो हमें चाहिए अपनी विश को फुलफ़िल करने के लिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट उनके जो करेक्टरिस्टिक है उनकी लाइफ का, वो यही है कि उनको जो भी काम दिया गया उन्होंने उस काम को स्वीकार किया, उसे पूरा किया। मीन्स चाहे वो लंका जाना हो, चाहे संजीवनी बूटी लेके आनी हो, कितना भी कठिन से कठिन कार्य हो क्यों ना हो, उन्होंने उस कार्य को स्वीकार किया और उसको पूरा किया। हमें क्या है कि स्टूडेंट लाइफ में देखें तो बोलेंगे ये बहुत टफ है, मेरे से नहीं होगा। डॉक्टर का एमबीबीएस का एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करना है, बहुत टफ है, हमसे नहीं होगा। आईएएस का बहुत टफ है, हमसे नहीं होगा। तो हम लोग शॉर्टकट और इजी मेथड ढूंढने की कोशिश करते हैं, बट उन्होंने ऐसा कभी सोचा नहीं, क्योंकि उनके पास अपार शक्तियाँ थीं। वो चाहते तो कुछ भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने वैसा कभी कुछ नहीं किया। उनके सामने जो कार्य आया उन्होंने स्वीकार किया और हंसते हुए उस कार्य को पूर्ण किया।
तो I hope Hanuman ji की lifelessons, आप अपने lifelesson, अपने जीवन में कुछ लेसन्स को लेके आएंगे तो आपके पास आपकी ज़िंदगी में जो सफलता आपको चाहिए, जो मुकाम आपको चाहिए, वो आपको ज़रूर मिलेगा। और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उनकी लाइफ की, वो एक ही है, अपने आदर्शों को खुद स्वयं बना के रखिए। मीन्स कि अपने रूल्स खुद बनाइए, डिसिप्लिन लाइफ में लेके आइए। जब ये सब चीज़ें हम अपनी लाइफ में लेके आते हैं तो हमारी लाइफ में सफलता पाने से हमें कोई भी नहीं रोक सकता है। तो I hope I clear हो गया होगा सबको। वापस से बोल देती हूँ। नंबर वन, अपने ईस्ट पे, उस ब्रह्मांड पे, उस यूनिवर्स पे, उस भगवान पे जिससे भी आप मानते हैं, अटूट विश्वास रखिए, उसके ऊपर ट्रस्ट कीजिए। और नंबर दो, अपनी मर्यादा को कभी मत लांघिए। आपके पास जो भी शक्ति है, जो भी भक्ति है, उसका कभी दुरुपयोग मत कीजिए। अपने रिश्तों में अपनी मर्यादा को बनाए रखिए। आपके पास पैसा आने दो, कुछ भी आने दो, उस चीज़ का मिसयूज़ कभी मत कीजिए। आपके सक्सेस को कभी मिसयूज़ मत कीजिए। अपनी मर्यादा को अपने जीवन में बनाए रखिए। इम्पॉसिबल वर्ड को अपनी डिक्शनरी से निकाल दीजिए। इम्पॉसिबल जैसा कोई शब्द ही नहीं होता लाइफ में। अपना कोई गुरु या मेंटर ज़रूर बनाइए। जैसा आप बनना चाहते हैं उस फील्ड के जो भी उससे रिलेटेड गुरु या मेंटर हैं, उनको अपनी लाइफ में ज़रूर लेके आइए। क्योंकि गुरु के बगैर नैया पार नहीं होने वाली है, आप चाहे जितने भी बड़े ज्ञानी क्यों ना बन गए हों। अहंकार कभी नहीं करना है। आपको सक्सेस कितनी भी मिल जाए, अपनी ग्राउंडिंग हमेशा बना के रखिएगा। आपके पैर हमेशा ज़मीन पे ही रहने चाहिए, सर चाहे आसमान तक पहुंच जाए। ठीक है, मीन्स कि आपके पास कितनी भी सफलता आने चाहिए आ जाए, हमेशा क्रेडिट अपने गुरु, अपने मेंटोर, अपने इष्ट देवी देवता को ही देना है। खुद पे कभी क्रेडिट नहीं लेना है। हमेशा मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए। तकलीफ़ें आएंगी, चली जाएंगी, लेकिन अगर आप हंसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे तो एक दिन वो तकलीफ़ें आना खुद ब खुद बंद हो जाएंगी। और हमेशा जो भी आपको कार्य मिले, उसको जो भी अपॉर्चुनिटी आपको मिले, उसे क्रैक कीजिए, उसे मुस्कुरा के स्वीकार कीजिए और उसको पूर्ण मन से कार्य कीजिए। आपका जो भी उसमें रोल है, अपने रोल को हंड्रेड परसेंट निभाइए। लास्ट में hanumanjayanti की सभी को शुभकामनाएं। I hope Hanuman ji की कृपा आप सभी पे बनी रहे और आपके जीवन में उनका मार्गदर्शन सदैव यूं ही बना रहे।
Hanuman ji आप पे कृपा बनाए रखें और आपकी हर अच्छी मनोकामना को ज़रूर पूर्ण करें। और कमेंट में लास्ट में जिसको जो भी पसंद आया हो वो आप अपना लिख सकते हैं, जो मेरे से छूट गया हो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और साथ में एक कमेंट आपको ज़रूर करना है, वो है जय श्री राम, जो कि Hanuman ji के प्रिय श्री राम जी का नाम है, उनका नाम ज़रूर लिखना है, जय श्री राम। जो भी इस वीडियो को देखेगा उसको जय श्री राम लिखना है। ये किसी रिलीजन बेस्ड नहीं है, ये जस्ट एक लाइफ टीचिंग के लिए मैंने इसको डाला है कि हमें lifelesson क्या लेने हैं। तो आप अगर चाहते हैं, Hanuman ji को मानते हैं, नहीं मानते हैं, तो भी आप जय श्री राम लिख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। आप पे Hanuman ji की कृपा सदैव बनी रहे। धन्यवाद।